secondary sources of information को discuss करते हैं जब आप literature review के अमल से गुजरें और उसके लिए आप material सर्च कर रहे होंगे पढ़ने के लिए review करने के लिए तो material को हमने कहा कि दो नौईयत में तक्सीम करते हैं primary sources of information और secondary sources of information primary sources of information में हमने कहा कि वो तमाम information जो first hand होती है ऐसे तमाम documents जिन में first hand information मिलती है वो primary sources of information कहलाते हैं अगर एक मिसाल से हम इनका फरक समझ लें और फिर हम इसके मुख्तलिफ मिसालों पर गोर करेंगे हमने देखिए कि जैसे आइन पाकिस्तान हमने कहा कि एक primary source of information है तो उस आइन की वजाहत में लिखे हुए मुख्तलिफ documents उन में किताबें भी हो सकती है अखबार के article हो सकते हैं कुछ review papers हो सकते हैं जो मुख्तलिफ माहरीन जो कानून को जानते हैं वो उस आइन के अंदर दी हुई चीजों की तशरी के लिए वजाहत के लिए कुछ इस तर या secondary sources of information कहते हैं क्योंकि वो first hand information नहीं हैं बलके first hand information की वजाहत में लिखी गई किताबें इस में मुख्तलिफ लोगों के लिखी हुई commentaries में फरक हो सकता है यानि मैं एक ही चीज के बारे में लोग मुख्तलिफ राय रख सकते हैं उसकी interpretation मुख्तलिफ तरीकों से कर सकते हैं तो अगर इसको एक और मिसाल के साथ हम देखें तो जैसे कुरान पाक है वो एक primary source of information है अब कुरान पाक के अंदर दी गई चीजों की वजाहत के लिए मुख्तलिफ उलमा ने तफासीर लिखी उलमा किसी एक चीज की तफिर में किसी एक चीज की interpretation में एक दूसरे से अखतलाफ राय रख सकते हैं तो आप मुख्तलिफ तफासीर पढ़ें तो किसी एक पॉइंट पे उलमा की राय में फर्क नजर आ सकता है क्यों कि ये बनियाद इंफर्मिशन नहीं फर्स्ट हैंड इंफर्मिशन कुरान पाक है उसके अंदर दिये गए एकामात की रहनुमाई की interpretation तफासीर में आई तो तफसीर जो होगी कोई भी वो उसकी secondary source of information के तौर पे ली जाएगी कुरान पाक उसका primary source of information है तो अब इससे एक बात जो समझने की है कि हम authenticity के लिहाज से जब ये कहते हैं कि primary source of information authentic होते हैं उनको ज्यादा prefer करना चाहिए अगर आपको इस्तमाल करने हों तो उसके पीछे बड़ी वज़ा यही है कि वो first hand information है जो secondary source होगा वो उसकी first hand information की interpretation है वजाहत है तो लहाज़ा ये उसके मकाबले में अपनी authenticity के लिहाज से उस दरजे पे नहीं होता लेकिन credible information होती है ये भी ये मुख्तलिव लोगों का नक्ताय नजर हो सकता है जो किसी analysis की base पे किया होता है किसी synthesis की बनियाद पे logic की reason की बनियाद पे वो उसकी वजाहत कर रहे होते हैं तो ये इससे ये कतन मराद नहीं कि ये sources use नहीं करने चाहिए हमारे पास accessibly अमूमन ज्यादा तर secondary sources of information होते हैं लेकिन अगर आपके पास choice हो तो primary source पहले इस्तमाल करेंगे और secondary source बाद में prefer इसके अगर आप मिसाले लेना चाहें मुक्ति converator resources की तो किताबें इसकी एक मिसाल हो सकती हैं लेकिन हर तरह की किताब नहीं वो किताब जो किसी primary source of information की interpretation के लिए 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 लिखी गई हैं तो जिसमें जैसे मैंने पहले अर्ज किया आएने पाकिस्तान है तो उसकी तश्रीख के लिए लिखी गई किताबे उसकी कमेंटरी जो है वो इसमें आ जाती है इस तरह न्यूस पेपर आर्टिकल्स हैं अमूमी तोर पे ये लोगों की राये पे मबनी होते हैं किसी भी चीज के बारे में ओमेंगिया पेज़ पे जो अर्टिकल्स चपते हैं बारों में ये सैकेंडरी सोर्स Beef Information है इन्साइकलोपीडियाज हैं इनसाइकलोपीडिया जो है वो भी सेकेंडरी सोर्स अफ इन्फरमेशन है उसमें आप किसी एक मौजू पे इन्फरमेशन बुनियादी इन्फरमेशन एकठी करके लिखते हैं मुख्रिफ जराय से इसे तरह डॉकुमेंटरी जा जाती है जो हमने मुख्रिफ चीजों की वजाहत के लिए बनाई होती है रिव्यू आर्टिकल्स है ये बेसिकली जर्नल आर्टिकल्स की ही एक टाइप है जो रिव्यू आर्टिकल्स में छपते हैं उनमें एक किसी मौजू पे उससे पहले हुई हुई research को लेके उसका एक synthesis पेश किया जाता है किसी भी question के around तो ऐसे तमाम आर्टिकल्स जो review की सूरत में लिखे जाते हैं वो भी secondary source of information में आएंगे statistical compilations हैं जी statistical compilations हैं कि एक basic statistical data कोई organization generate करते हैं बेरो of statistics पाकिस्तान में बन्यादी data फ़र्श कर लीजे यूथ के बारे में यूथ की skills के बारे में literacy rate के बारे में education की quality के बारे में data कठा करते हैं मुल्क से और फिर उस data को इस्तमाल करके हम मुख्तलिफ तरह की reports generate करते हैं जिसमें मिसाल के तोर पे आप देखिए तो हम educational statistics के नाम से किताब चापते हैं जो उस basic data को मुख्तलिफ combinations के जरीए से हमें education के बारे में information provide करती है analysis करके देते हैं कि हमारे different levels पे education के क्या हाला आते हैं तो वो बन्यादी ताप पर raw data नहीं होता बलकि उस raw data को इस्तमाल करते हुए आप मुख्तलिफ तरह की reports generate करते हैं जो आपके system को guide कर सकें तो statistical compilations इन चीज़ों को कहते हैं ये भी secondary source of information है commentaries मुख्तलिफ तरह की आप किसी भी देखते हैं कि लोग किसी मौदू पे अपनी राय का इसहार करते हैं उसके मुख्तलिफ पहलूं पे अपनी understanding के मताबिक रोशनी डालते हैं तो इसके लिए बनी हुई को कोई audio की शकल में, video की शकल में, written books की शकल में, papers की शकल में, commentaries ज information की आपके सामने रखी, लेकिन ये कोई exhaustive list नहीं है, इसके इलावा और भी बहुत से जराय हैं जो के इसी में fall करते हैं, बात सिर्फ इतनी सी जहें हैं जो जहें में रखनी है, कि ऐसे तमाम documents किसी भी शकल में हो, audio, video, किसी भी media form में पाये जाते हूं, वो तमाम documents जो primary information की interpretation के तोर पे लिखे जाते हैं, वो तमाम documents जो होंगे, वो तमाम audios, videos, वो secondary source of information कहलाते हैं